कई बार यह होता है कि वजन जादा होने की वज़े से हम अपनी जर्णी स्टार्ट ही नहीं कर पाते क्योंकि हमने समझ ही नहीं आता कहा से शुरू करें, कौन सी exercise करें, इंजरी तो नहीं हो जाएगी, कोई और प्राब्लम तो नहीं हो जाएगी, तो जो exercise मैं आपको बताने व डिल्कुल सीधे खड़े हो जाईए इस तरसे रखिए अपने पैर को साइड में इस तरह से उठाब किया इतना उठा सकते इतना उठाई जादा सकते तो उतना अब उठाने कोशिच कीजिए विश्वास के जिये कि शुरू में आपका पैर हो सकता है कम उठे लेकिन अगर आराम से उठा पाएंगे, तो ये प्राक्टिस आप मेरे साथ साथ में कीजिए, तो पांच बार हम करेंगे एक पैर से, पांच बार करेंगे दूसरे पैर से, So, let's start, 1, जितना आप आराम से उपर उठा सकते हैं, 2, 3, 4, 5, दूसरे साइड से, 1, 2, 3, 4, 5, कोई भी एक्साइज करने में आपको जो भी प्राब्लम आ रहे है, कॉमेंट शेक्टिन में साथ के साथ में लिखते जाएए, अदर्वाइस मेरे साथ में अगली एक्साइज करते जाएए, नेक्स एक्साइज है, वो भी हमें दिवार के साथ में करनी है, इस तरह से अपने दोनों हाथों को दिवार पे रखेंगे, सामने की तरफ, पैरों को पीछे रखेंगे, अपनी बाड़ी को आपको कंट्रोल करना है, मतलब ऐसा निए कि आपकी कमर कहीं भी ऐसा आ इसमें हम गलती क्या करते हैं, हातों को ऐसे साइड में खोलते हैं, साइड में नहीं खोलना है, अंदर की तरफ खोलना है, इस तरह से, एंड बैक, इससे पांथ रेपेटिशन करेंगे इसके भी हम, वान, टू, त्री, पोर, एंड फाइफ, ये एक्सरसाइज आपके हातों पेट को तो कम करेगी, करेगी, साथ में आपके पॉस्चर को भी इंप्रूब करेगी और आपके बैली एरिया के फैट को भी कम करेगी, आप देख लेते हैं, हमारी थर्ड एक्सरसाइज, आपको इस तरीके से पैरो को खोलना है, जितना आप आराम से खोल के बैलेंस कर सकत जितना आप आराम से हो सकते हैं उतना बैंड हो यह बस आपको दो चीजों का ध्यान लगना है पहली चीज अपने पेट को थोड़ा सा अंदर खीच के रखिए और अपने हाथ को आपको बस काल के पैलर लेके जाना फिर आराम से बैंड होना है अकसर हम लोग क्या गलती करते ह हैं हम सोचते हैं कि जादा नीचे जुकेंगे तो जादा आसार आएगा तो हम लोग ऐसे आगे हाथ लेके इस तरह से आगे जुक जाते हैं क्या होता है कि हमारा पॉश्य बिगड़ जाता है और जो इस प्रेसे साइड में आना चाहिए वो साइड में आके पीछे कमर में इ तो यह चीज नहीं करना, आप आराम से अपने हाथ को कान के पास लेके आईए and slowly go down, जितना आराम से जा सकते हैं, थोड़ा जा रहे हैं, completely okay, प्राक्टिस करते करते हैं, आप जादे भी जा पाएंगे, change, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, that's it, तो आपने तीन exercise की, I hope कि आपको बहुत मज़ाया होगा, next exercise करने के लिए आप आराम से mat पे बैठ जाईए, इस तरह से, दोनों पैरों को सामने रखिए, इस तरह से, अभी आपको यहाँ पे एक चीज का ध्यान लखना है, अपने घुटनों को आपको आपस में मिला के रखना है, और तो इसको आपस में मिला की रखना है, और यह घुटने आपके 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 खुलने नहीं चाहिए exercise करते हैं, make sure about this, तीरे बैठेंगे इस तरह से, कमर को maximum सीधा करने की कोशिश कीजिए, हातों को सामने लाइए, उंगलियों को आपस में इस तरह से फसाईए, इतना आराम से घुम पा रहे हैं, बिल्कुल इतना सा घुम पा रहे हैं, completely okay, leave नहीं करना है exercise को, करके देखना है आपको आपको आप कर पाऊगे, so just 10 rounds इसके हमें करने है, कमर को सीधा रखना है पूरी exercise में और घुटनों को मिला के रखना है, so let's start, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, normal breathing करनी है, अगर ये exercise आपने मेरे साथ साथ में की है और बिल्कुल सही तरीके से की है, तो आपको दो जगा पर प्रेशर फील होगा, पहला आपकी thighs में और डूसरा आपके back में, ठीक है, तो ये exercise हो गई, अब हम करेंगे हमारी next exercise, इसको करने के लिए आराम से आप इस तरी के से लेट जाईए, इस तरह से अपनी कोहनियों के उपर लेटना है आपको, आपको इस तरह से अपने एक प्यार को उपर उठाना है, जितना उपर आप आप आराम से ला सकते हैं, बिना घुटना मोडे, उतना उपर लेके आईए, और धीर इसे बापस रग दीजिए, ये 6, 7, 8, 9, 10, that's it, come up, 10 counts में ही आपको इस exercise के results दिखने शुरू हो जाएंगे, और आप इसको regular करेंगे, तो बहुत ही visible results आपको बहुत जल्दी दिखने लग जाएंगे, तो friends, अपनी weight loss plus fitness journey के starting, आप इन 5 easy exercise के साथ में कीजिए, आपको इस exercise करके कैसा लगा, comment section में जरूर ब आपका feedback अच्छा आएगा, आपके comments जाद आएंगे, तो मैं इस तरीके की और videos भी आगे आपके लिए लेके आऊंगी, तो please stay connected, comments करते रहिए, अपना ध्यान रखिए, फिश रहिए, fit रहिए, thank you